तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूं कि whatsapp की जो नई पॉलिसी आने वाली थी उससे रिलेटेड मैं आपको बताने वाला हूं। दोस्तों आपको पता होगा फरवरी में whatsapp ने अपनी नई प्राइवेसी पॉलिसी को एक्सेप्ट करने के लिए सबको नोटिफिकेशन जारी कर दिए थे। जितने भी whatsapp यूज़र थे उनको एक्सेप्ट करना ही था, अगर वो एक्सेप्ट नहीं करते तो वो बंद होने वाला था कुछ दिन बाद। बट उसको कुछ विवाद के आने के बाद उसको पंद्रह मई तक तक टाल दिया गया था कि अगर आप पंद्रह मई तक whatsapp को एक्सेप्ट नहीं करते, whatsapp की प्राइवेसी पॉलिसी को एक्सेप्ट नहीं करते तो आप उसका यूज़ करते रहेंगे, पंद्रह मई तक आपका whatsapp अकाउंट चलता रहेगा। बट अब आपको पता होगा दो मई हो चुकी है और मई का महीना आ चुका है और पंद्रह तारीख भी बस आने वाली है। तो अब वापस whatsapp ने अपने सारे यूज़र को जिन्होंने एक्सेप्ट नहीं करा है उनको नोटिफिकेशन भेजना चालू कर दिया है। अगेन नोटिफिकेशन चालू कर दिया है कि आप अपनी प्राइवेसी पॉलिसी को एक्सेप्ट करें और उसकी थोड़ी सी ब्रीफिंग दी गई है क्या है, हम, हम आपकी प्राइवेसी पॉलिसी को क्या करने वाले हैं और क्या एक्सेप्ट करने वाले हैं। तो आज ये मेरे पास मैसेज आया है कि whatsapp मैंने तब ओपन करा तो मेरे पास भी नोटिफिकेशन आया एक्सेप्ट करने के लिए, तो मैं आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों ये मैं स्क्रीनशॉट लगा के आपको बताऊंगा। आप देख सकते हैं दोस्तों, सबसे पहला जो मेरे पास आया WhatsApp term and privacy policy update, we have not changing the privacy और personal conversation. With the update we are providing more information in our terms and policy, including how can chat with business you choose, how business can manage their chat using Facebook tool, chats with this business optional and clear clearly labeled. More information about, उन्होंने whatsapp के बारे में लिखा कि हम अब क्या क्या करने वाले हैं। जो आपका डेटा आपको पता होगा, मैंने पहले भी वीडियो बना के बताया था कि whatsapp जो भी प्राइवेसी पॉलिसी एक्सेप्ट करने के बाद जो भी डाटा कलेक्ट करेगा वो फेसबुक के साथ शेयर करने वाला है। तो अब आप उसको आपके उसको एक बार यहाँ से स्वाइप करेंगे तो आपको एक और नई विंडो मिलने वाली है। वहाँ पर आएंगे दोस्तों, वहाँ पर क्या लिखा है, we are updating our term and privacy policy before your review how are something now. आप जाने से पहले रिव्यू कर लें। We can not read और लिसन, उन्होंने फिर वहाँ पर वापस कहा है कि हम आपके कॉल को और चैट को रीड और लिसन नहीं करेंगे। हम ये सारे जो भी आपकी कॉल्स होंगी या whatsapp पे कन्वर्सेशन होगी सब एंड टू एंड इंक्रिप्टेड रहेगा। We making easier to chat with business to ask question quick answer chatting with business. हम बिजनेस पर्पस के लिए कुछ आपका डेटा को शेयर करेंगे, जो कि उन्होंने लिखा है easy to share is responsible to expand what you are changing. अगर आपको जानना है तो उन्होंने एक लिंक भी प्रोवाइड करके रखा है कि वहाँ जाके भी आप उसको देख पाएंगे क्या whatsapp पॉलिसी या whatsapp privacy policy में क्या आपके डेटा को एक्सेस करने वाला है। दोस्तों whatsapp ने इसके लिए एक मैंने पहले ही वीडियो बना रखी थी, फिर भी आपको थोड़ा सा ब्रीफिंग कर दूं। whatsapp आपसे अगर आप एक्सेप्ट करेंगे तो whatsapp आपकी सारी डिटेल लेने वाला है। आपका कौन सा नेटवर्क यूज़ करते हैं, कौन सा मोबाइल यूज़ कर सकते हैं, कौन सा मोबाइल यूज़ कर रहे हैं आप, और कब कब आप एक्टिवेट रहते हैं, कौन सी लोकेशन पे आप मोबाइल यूज़ कर रहे हैं और कहाँ का आपकी लोकेशन है। मतलब ये सब चीज़ें आपकी
मीडिया आप whatsapp पे शेयर करेंगे।
और ये सारे डेटा वो कलेक्ट कर रहा है दोस्तों। इसके लिए मैं वाली वीडियो का लिंक दे दूंगा। तो जैसा कि दोस्तों, जैसा whatsapp के पास सबके पास नोटिफिकेशन आ गए हैं कि एक्सेप्ट करना है, अगर लोग एक्सेप्ट नहीं करेंगे, अगर आप एक्सेप्ट नहीं करते पंद्रह तारीख के बाद भी अगर आप एक्सेप्ट नहीं करेंगे उसको प्राइवेसी पॉलिसी को, तो धीरे धीरे आपके जो फंक्शंस हैं वो कम हो जाएंगे। लाइक आप मैसेंजर पे या whatsapp मैसेंजर पे आपके जो कॉल्स आएंगे या नोटिफिकेशन आपको नहीं आएंगी और आप मैसेज सेंड या रीड नहीं कर पाएंगे। तो ऐसे करके धीरे धीरे 120 डेज़ में आपका डेटा पूरी तरह से डिलीट हो जाएगा और वो भी अनरिकवर होगा। मतलब आप उन डेटा को whatsapp की जो भी चैट्स होंगी 100 दिन बाद बिल्कुल 120 दिन बाद पूरी तरह से डिलीट हो जाएगी और आप उसको रिकवर नहीं कर पाएंगे। तो ये whatsapp का जो नोटिफिकेशन है अभी सबके पास जारी होने लगा है, या अगर आपके पास भी आया तो दोस्तों मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और जिन्होंने एक्सेप्ट कर लिया है तो उनके लिए कुछ भी नहीं है, उनको कोई नोटिफिकेशन नहीं आएगा क्योंकि वो ऑलरेडी एक्सेप्ट कर चुके हैं। ये सिर्फ उन लोगों के पास नोटिफिकेशन आएगा जिन्होंने एक्सेप्ट अभी तक नहीं किया है। अब आगे क्या होता है, ये एक्सटेंड होती है whatsapp की जो प्राइवेसी पॉलिसी एक्सेप्ट करने की, अभी कोई भी नहीं आया और मैंने भी अभी भी एक्सेप्ट नहीं करा है। थोड़ा वेट करते हैं, पंद्रह तारीख तक के अपने पास टाइम है, अपन पंद्रह तारीख तक एक्सेप्ट कर सकते हैं। तो thank you दोस्तों, ये लेटेस्ट अपडेट था जो कि मेरे को लगा कि आपको बताना चाहिए। आपको मेरी वीडियो पसंद आई दोस्तों तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिए। अगर आपको लगता है कि मेरी वीडियो में कुछ कमी है दोस्तों आप मुझे डिसलाइक्स भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं दोस्तों। और हो सके तो मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग ये नॉलेज पहुँच सके दोस्तों। और हो सके तो अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ नीचे Subscribe का बटन आपको दिख रहा होगा तो उसको प्रेस करना ना भूलें और मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।